नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं GTL infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम काफ़ी ज़्यादा भाई लोग कमेंट ये कर रहे हैं कि इतने दिनों से वीडियो क्यों नहीं आ रही। दोस्तों उसके पीछे का रीज़न मैं आप लोग को पहले ही क्लियर कर दूँ कि कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से यूट्यूब चैनल मेरा दोस्तों टर्मिनेट हो चुका था, पर लगातार यूट्यूब को दोस्तों मेल पे मेल करने से चैनल वापस आ चुका है। तो अब रेगुलरली वीडियो वापस नजर आएगी। फिलहाल GTL Infra पर अगर हम चर्चा करें तो दोस्तों GTL Infra का जो डेटाबेस है वो कहीं ना कहीं दोस्तों काफ़ी कमज़ोर लास्ट सेशन पर नजर आए हैं। अब लास्ट सेशन पर दोस्तों कमज़ोर डेटा तो देखने को मिला, पर कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव भी इस स्टॉक पे काफ़ी ज़्यादा नजर आ रहे हैं, तो क्योंकि अभी के टाइम इस पर गिरावट काफ़ी हो चुकी है, साथ ही साथ निवेशकों का जो लॉस है वो भी काफ़ी ज़्यादा हो चुका है। क्योंकि अभी के टाइम कंपनी के चार्ट पैटर्न में अगर देखा जाए तो मैंने आप लोगों को दोस्तों पिछले टाइम जब लास्ट एनालिसिस पर आप लोग को डेटा शेयर किया था, तब दोस्तों मैंने आप लोग को स्टॉप लॉस के बारे में डिस्कस किया था कि स्टॉप लॉस कहीं ना कहीं हमें अभी के टाइम काफ़ी कंपलसरी तरीके से अप्लाई कर लेना चाहिए। और काफ़ी ज़्यादा निवेशकों ने दोस्तों जो है जब मार्केट में तेज़ी नज़र आ रही थी तब मार्केट में जब तेज़ी के वक्त दोस्तों उन्होंने स्टॉप लॉस अप्लाई भी किया था काफ़ी ज़्यादा निवेशकों ने मेरे बेसिस पे अनुसार सजेस्ट के अनुसार। तो अभी के टाइम कहीं ना कहीं उनका जो लॉस होते हुए बच रहा है, पर अभी गिरावट जो है पिछले पाँच सेशन पर अगर बात करी जाए तो रिटर्न काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है, क्योंकि लगभग यहाँ पे बात की जाए दो रुपये तिरासी पैसे से इस स्टॉक में गिरावट बढ़कर जो दोस्तों पहुँच चुकी थी वो नजर आई यहाँ पे इस लेवल पर दो रुपये छियासठ पैसे और लास्ट सेशन पर भी दो रुपये छियासठ पैसे, यानी कि कहीं ना कहीं बड़ी गिरावट इस स्टॉक पर हुई है और रिटर्न्स काफ़ी नेगेटिव नजर आई। अब लास्ट एक महीने के अंदर दोस्तों जो प्राइस एवरेज हो चुकी थी उस पर भी वापस गिरावट आ चुकी है। तो अभी के टाइम कहीं ना कहीं निवेशकों का जो लॉस है वो ज़्यादा हो चुका है। अभी के टाइम दोस्तों टेलीकॉम मिनिस्टर की तरफ से कुछ अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है कि नेटवर्क में निवेश करने और बेहतर सेवाएं सुनिश्चित करने के लिए दूरसंचार कंपनियों को टिकाऊ होना होगा। अभी के टाइम जिस प्रकार जो टेलीकॉम मिनिस्टर की तरफ से अभी के टाइम अपडेट पॉजिटिव तो देखने को मिल रही है, पर कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों पर भी दोस्तों इन टेलीकॉम मिनिस्टर को अभी के टाइम ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि अभी के टाइम अभी यहाँ पे देखा जाए तो कुछ पॉजिटिव जो नजर आई कि दूरसंचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने के अनुसार चार दशमलव छब्बीस ट्रिलियन से अधिक निवेश करने और 5G network शुरू करने के बाद दूरसंचार कंपनियों का जो कुछ रिटर्न की आवश्यकता नजर आई। और सिंधिया ने कहा कि बीएसएनएल की 4G सेवाओं का विस्तार हो रहा है और दूरसंचार पीएलआई को नया रूप दिया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी के टाइम दूरसंचार यानी कि टेलीकॉम सेक्टर पे अभी के टाइम कहीं ना कहीं जो है जो गवर्नमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव नज़र आ सकती है, क्योंकि यहाँ पे देखने को मिला कि निजी क्षेत्र की कंपनियों द्वारा हाल ही में की गई टेरिफ बढ़ोतरी, यानी कि जियो, एयरटेल, वोडाफोन जैसी कंपनियों ने वर्तमान में जो टेरिफों में दोस्तों जो अपने बढ़ोतरी यहाँ पे की है, जिसमें प्राइस में जो है एक बार फिर से जो जंप था वो नजर आया, क्योंकि पिछले तीन साल के अंदर दोस्तों देखने को मिला कि दुगना ऑलरेडी दोस्तों जो टेरिफे हैं दुगनी टेरिफे हो चुकी है।
जिन दूरसंचार कंपनियों ने पिछले दो वित्तीय वर्षों में चार दशमलव छब्बीस ट्रिलियन रुपए से अधिक का निवेश किया और रिकॉर्ड गति 5G network को शुरू किया, उन्हें कुछ रिटर्न की अभी आवश्यकता है। तो 21 महीनों में 5G शुरू हो चुका है। लगभग अभी के टाइम साढ़े चार लाख बेस स्टेशन जो है स्थापित किए जा चुके हैं। पर आने वाले वित्त दो वर्षों में दोस्तों जो है जल्दी इस स्टॉक में जो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों में एक बार फिर से कहीं ना कहीं एक अच्छा जो रिटर्न मिलने की जो उम्मीद है वो हम जता सकते हैं, क्योंकि अभी बीएसएनएल में दोस्तों जो है कहीं ना कहीं जो एक स्ट्रगल की जो कहानी है वो यहाँ पे लंबे वक्त से नजर आ रही थी, पर वो धीरे धीरे खत्म हो रही है, क्योंकि अभी के टाइम सरकार का उस चीज़ पर जो है काफ़ी ज़्यादा सहयोग है। साथ ही साथ दोस्तों रतन टाटा का उस चीज़ पे काफ़ी बड़ा सहयोग है, क्योंकि पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है। तो कहीं ना कहीं पॉजिटिव चीज़ें एक बार फिर से बढ़ती हुई नजर आ सकती है, एक शानदार इन्वेस्टमेंट नज़र आ सकता है। तो अभी कहीं ना कहीं लास्ट सेशन की अगर हम बात करें तो लास्ट सेशन पर दोस्तों उतार चढ़ाव हमें नजर आए थे, गिरावट हमें नजर आई। उसके बाद अगर डिलीवरी की अगर हम चर्चा करें दोस्तों, डिलीवरी काफ़ी शानदार निकल के आई थी तिरपन दशमलव सत्ताईस प्रतिशत की, यानी कि चार करोड़ शेयर दोस्तों होल्ड किए गए थे, साढ़े सात करोड़ शेयर का दोस्तों काउंटर पर कारोबार हुआ था। तो इसका मतलब पॉजिटिव डेटा हमें देखने को नजर आया था। तो कहीं ना कहीं कल मार्केट फिर से दोस्तों नॉर्मल होने ओपन होने की उम्मीद नजर आ रही है, क्योंकि भारतीय बाजार में नॉर्मल क्लोज हो रहे थे। तो अभी के टाइम कहीं ना कहीं चांस यही बन रहा है कि मार्केट में इंप्रूवमेंट नजर आ सकता है, कुछ चेंजेस नजर आ सकते हैं। पर प्री ओपन मार्केट का डेटा अगर रीड किया जाए तो प्री ओपन मार्केट के अंदर दोस्तों लगभग जो सेलिंग ऑर्डर थी वो सतहत्तर लाख तक नजर आई थी और साढ़े चौंतीस लाख के आसपास बाइंग ऑर्डर नजर आई थी जो प्री ओपन मार्केट के लिए लगी हुई है। उसी के साथ साथ दोस्तों अभी के टाइम लास्ट अपडेट जो देखने को नजर आई थी बाईस अगस्त को, उसके बाद अभी तक कुछ अपडेट देखने को कंपनी की तरफ से नज़र नहीं आ रही है। तो अभी कंपनी को कुछ अपडेट यहाँ पे देना चाहिए, क्योंकि अभी के टाइम कंपनी का जो कर्ज है वो कहीं ना कहीं अभी के टाइम कंपनी को कर्ज कम करने के लिए दोस्तों फंड रेज करने की सबसे बड़ी सख्त आवश्यकता है, या फिर किसी टेलीकॉम कंपनी को अपना जो प्रोजेक्ट है वो कहीं ना कहीं पेश करने की आवश्यकता नज़र आ रही है। तो कहीं ना कहीं इस GTL Infra में अभी जो है इन्वेस्टरों का जो पैसा है वो कहीं ना कहीं रिस्क अभी के टाइम ज़्यादा नज़र आ रहा है, क्योंकि कर्ज दोस्तों अभी के टाइम ज़्यादा है और मार्केट कैप कम, और लगातार मार्केट में हो रही है दोस्तों गिरावट। तो अभी कहीं ना कहीं आगे चलकर हमें जो है इस स्टॉक पे लॉस बुक करने का जो समय है वो नज़र आ सकता है। पर आगे टेलीकॉम सेक्टर पे अगर जिस प्रकार की ग्रोथ लंबे चलती है तो रिटर्न वापस इंक्रीज हो सकते हैं। फिलहाल उम्मीद करता हूं दोस्तों जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलता है नेक्स्ट टाइम वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching my video.